हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपने YouTube की बहुत ही शानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है। आपका DFCCIL का 30 सितंबर का फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम समाप्त हो चुका है। फ़र्स्ट शिफ्ट में आपके जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं इस वीडियो में मैं आपको कवर कराऊंगा। दोस्तों, हम आपको 100% रियल क्वेश्चन कराते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से EXAM 4U channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें, ताकि यहाँ पर आपको हर एक एग्जाम का हर एक शिफ्ट का एनालिसिस समय पर देखने को मिलता रहे। ऑल गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन आप EXAM 4U channel पर कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखना अगर आपका नेक्स्ट शिफ्ट में एग्जाम होना है, क्योंकि यहाँ से आपके 2 से 3 क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो देख लेते हैं फ़र्स्ट शिफ्ट में आपके क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। एक क्वेश्चन था, 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत का वायसराय कौन था? तो दोस्तों, लॉर्ड चैम्सफोर्ड था 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत का वायसराय। और ये कब हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड? 13 अप्रैल 1919 में। दोस्तों, विद एक्स्ट्रा फैक्ट्स के साथ मैं आपको डेली एनालिसिस कवर करा दूँ ताकि आपका कोई भी एग्जाम आ जाए, यहाँ से आप कोई भी क्वेश्चन गलती ना करके आओ। इसीलिए हम daily analysis with extra facts के साथ आपको कवर कराते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो तिब्बत का पठार या पामीर का पठार है दोस्तों, आपका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, बाज की चाल कितनी होती है, यानी स्पीड कितनी होती है बाज की? बाज जो है 320 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से उड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, विश्व की दूसरी और भारत की पहली क्रिकेट में 10,000 रन बनाने वाली भारतीय महिला कौन बनी है? तो बनी है मिथाली राज। मिथाली राज आपका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट देख लेते हैं, कोरोना काल में किस राज्य को डिजिटल इंडिया अवार्ड 2020 मिला? बिहार राज्य को दिया गया कोरोना काल में डिजिटल इंडिया अवार्ड 2020। नेक्स्ट क्वेश्चन था, असम के लाल चावल को किस देश में निर्यात किया गया? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में निर्यात किया गया है असम के लाल चावल को। नेक्स्ट देख लेते हैं, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कौन सी नदी बहती है? कलपोंग नदी बहती है दोस्तों अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में, आपका करेक्ट आंसर था। दोस्तों, वीडियो हेल्पफुल हो रही है तो फटाफट से सभी लाइक करते हुए चलेंगे, अपने चैनल को EXAM 4U channel को सब्सक्राइब करते हुए चलेंगे और बेल आइकन को ऑन करते हुए चलेंगे, ताकि आपका यहाँ पर कोई भी एग्जाम आ जाए, कोई भी क्वेश्चन आ जाए, यहाँ से आप कोई भी गलती ना करके आओ विद एक्स्ट्रा फैक्ट्स के साथ। इसीलिए मैं आपको कवर कराता हूँ डेली क्वेश्चन। नेक्स्ट था, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? उनतीस जी उनतीस जीरो इकतीस पॉइंट छः नौ फीट है और मीटर में है अट्ठासी उनचास यानी आठ हज़ार आठ सौ उनचास मीटर है। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2021 में भारत की रैंकिंग क्या रही है? भारत जो है 40वें स्थान पर रहा है। और मुख्यालय का अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक का जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। स्थापना कब हुई थी? 14 जुलाई 1967 में।
नेक्स्ट था गाइस, नीति निर्देशक तत्व किस भाग में है? ये भाग चार में है, आपका राइट आंसर था। भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण कब किया था? 18 मई 1974 में किया था। जिला सत्र न्यायालय किसके अधीन आता है? तो ये सर्वोच्च न्यायालय के अधीन आता है, आपका राइट आंसर था। दिलवाड़ा मंदिर किस राज्य में? राजस्थान में है। राजस्थान आपको ऑप्शन में दे रखा था, करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट था पेनिसिलियम क्या है? तो पेनिसिलियम दोस्तों फफूंद है यानी कवक, आपका राइट आंसर था। एलपीजी की फुल फॉर्म क्या है? Liquefied petroleum gas. Easy question भी आपके पूछे गए हैं, तो जो बच्चा भी अच्छे से पढ़कर गया होगा काफ़ी क्वेश्चन वो सही कर कर आया होगा। पूना पैक्ट डॉक्टर अंबेडकर और किसके बीच में हुआ था? महात्मा गांधी जी के बीच में हुआ था। महावीर के बचपन, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? वैशाली के कुंडलपुर कुंडलग्राम में हुआ था। नेक्स्ट था DFCCIL को 2006 में किस भारतीय एक्ट के तहत स्थापित किया गया था? कंपनीज एक्ट 1956 के तहत एफ जो है स्थापित किया था DFCCIL को। नेक्स्ट था गाइस, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड है, एस्कॉर्बिक अम्ल आपका करेक्ट आंसर था। 2021 में ग्रामीण विकास मंत्री कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर है। यमुना नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है? दिल्ली बसा है। यमुना नदी के किनारे आपका राइट आंसर था दिल्ली। नेक्स्ट था व्यक्तिगत सत्याग्रह के प्रथम सत्याग्रह का नाम क्या है? विनोबा भावे था व्यक्तिगत सत्याग्रह के प्रथम सत्याग्रही। वर्तमान में भारत के उपचुनाव आयुक्त कौन है? उमेश सिन्हा है, आपका राइट आंसर था। विश्व टीबी दिवस कब मनाया जाता है? 24 मार्च को मनाया जाता है। दोस्तों वीडियो हेल्पफुल हो रही है तो बिल्कुल कंजूसी ना करें लाइक करने में, चैनल को सब्सक्राइब करने में और बेल आइकन को ऑन करने में। फटाफट से सभी लाइक और सब्सक्राइब जरूर करते हुए चलेंगे। नेक्स्ट था 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो केरल की सबसे अधिक है और बिहार की सबसे कम है। नेक्स्ट था डुरंड रेखा किन दो देशों के बीच सीमा निर्धारण करती है? पाकिस्तान तथा अफगानिस्तान के बीच में जो है सीमा निर्धारण करती है डुरंड रेखा। मैकमोहन रेखा भारत तथा चीन के बीच में, रेड क्लिफ रेखा भारत तथा पाकिस्तान के बीच में। नेक्स्ट था भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व किस भाग में, किस देश से लिया गया है? तो ये आयरलैंड से लिया गया भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व। मौलिक अधिकार अमेरिका से, संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। नेक्स्ट था फेसबुक के संस्थापक कौन है? मार्क जुकरबर्ग है फेसबुक के संस्थापक। भारत के छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन थे? रंजन गोगोई थे भारत के छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट था गाइस, भारत में कौन सा सक्रिय ज्वालामुखी है? बैरन द्वीप जो है भारत में सक्रिय ज्वालामुखी आपका करेक्ट आंसर था। एक क्वेश्चन आया था गाइस, 300 मीटर लंबी ट्रेन है, 900 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 40 सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की गति क्या है ये आपको बताना था। अगर आप टोटल डिस्टेंस देखोगे ट्रेन को कवर करने में कितना लगेगा, तो 900 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म कवर करेगी, फिर वो अपनी लेंथ भी कवर करनी होगी तभी आपका प्लेटफॉर्म कवर होगा, यानी पार किया जाएगा। तो टोटल डिस्टेंस हो जाएगा 300 प्लस 900 1200, टाइम दे रखा है चालीस सेकंड, स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम यानी बारह सौ बटे चालीस। यहाँ से स्पीड आएगी आपकी मीटर पर सेकंड में, लेकिन हमें ऑप्शन में दे रखा है किलोमीटर पर आवर में, तो मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में बदलने के लिए गुणा कर देंगे अट्ठारह बटे पाँच से। चालीस से कट जाएगा आपका तीस बार, पाँच से तीस कट जाएगा छः बार, छः गुणा अट्ठारह आप करोगे एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड आ जाएगी। ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट आंसर था। इस तरह से आपको क्वेश्चन सोल्व करना था। I hope आपके सॉल्यूशन में समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट था चार संख्या इनके गुणनफल में इकाई अंक कौन सा होगा ये आपको बताना था। छः सौ अट्ठावन में आठ है इकाई अंक, पाँच सौ उनतालीस में नौ है, चार सौ छिहत्तर में छः और तीन सौ बारह में दो। नौ आठ होता है बहत्तर गुणा छः दूनी होता है बारह, बहत्तर में इकाई अंक दो, बारह में इकाई अंक दो, दो गुणा दो करोगे तो आपका आ जाएगा चार। अगर ये चार संख्याएं हैं इनके गुणा आप कर कर देखोगे तो इसमें इकाई अंक आएगा चार। ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट आंसर था। इस तरह से आपको क्वेश्चन सोल्व करना था। नेक्स्ट था अल्पसंख्यक समुदाय किस अनुच्छेद से संबंधित होता है? अनुच्छेद बीस से संबंधित होता है अल्पसंख्यक समुदाय। मिशन इंद्रधनुष योजना किससे संबंधित है? स्वास्थ्य टीकाकरण से संबंधित है मिशन इंद्रधनुष योजना। नेक्स्ट था दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है। आपका करेक्ट आंसर था। सेफ्रॉन सिटी किसे बोला जाता है? जम्मू और कश्मीर को बोला जाता है। तो दोस्तों ये थे आपके DFCCIL का जो पेपर हुआ है तीस सितंबर का 1st shift का, उससे रिलेटेड हमारे पास आपके जो भी क्वेश्चन आए हैं मैंने इस वीडियो में आपको कवर कराए। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हुई है तो फटाफट से लाइक कर दें, अपने सभी फ्रेंड्स के पास शेयर भी कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से EXAM 4U channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें, ताकि आपको यहाँ पर हर एक एग्जाम का हर एक शिफ्ट का एनालिसिस समय पर देखने को मिलता रहे। अगर आपका नेक्स्ट शिफ्ट में एग्जाम होता है तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखा करें, क्योंकि यहाँ से आपके दो से तीन क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।